Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कामेसु मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं समादियामि।
तो आज का जो महाड़ का जल सत्याग्रह बाबा साहेब Ambedkar ने जो आंदोलन किया था, उसी संदर्भ में उसी परिदृश्य को फिर से मैं पुनर्जीवित आपके समक्ष करना चाहूंगी। महाराष्ट्र के एक कर्मठ समाज सुधारक श्री एस.के. बोले सन 1923 में बॉम्बे काउंसिल में ये प्रस्ताव प्रस्तुत किया था कि सरकार द्वारा या सार्वजनिक धन से संचालित संस्थाएं, अदालत, विद्यालय, चिकित्सालय, कार्यालय, धर्मशाला, कुआं, जलाशय, पनघट, तालाब, इन संस्थानों में प्रवेश करने और उनका उपयोग करने का अधिकार सरकार अछूत वर्ग को भी प्रदान करे। ये प्रस्ताव 4 अगस्त 1923 को पास हो गया था। सरकार ने सब प्रमुख विभागों और स्थानीय बोर्डों को यह आदेश जारी कर दिए थे कि अछूतों को सार्वजनिक स्थानों का प्रयोग करने दिया जाए। इसी आदेशानुसार कोलाबा जिले की महाड़ नगर पालिका में सन 1924 में चावदार तालाब से पानी भरने का अछूतों को अधिकार दे दिया था, पर वहां के सवर्ण हिंदू नहीं चाहते थे कि अछूत लोग तालाब के पानी का प्रयोग करें। हालांकि ईसाई, मुसलमान, पारसी सभी तालाब के पानी का उपयोग करते थे। सवर्ण हिंदुओं ने यह ठान ली थी कि किसी अछूत को तालाब का पानी छूने तक न दिया जाए। अछूतों के धर्म भाई भी उनका प्रतिरोध कर रहे थे। कोलाबा जिले के प्रमुख अछूत नेताओं ने 19 और 20 मार्च 1927 को पहाड़ में डॉक्टर Ambedkar की अध्यक्षता में dalit जाति की एक सभा का आयोजन किया। इस आयोजन का काफी प्रचार किया गया और महाराष्ट्र तथा गुजरात के दूर दूर स्थानों से आकर वहां अछूत स्त्री सभी पुरुष इकट्ठे हुए। महाड़ गांव के देवता का नाम वीरेश्वर था, जिसके नाम पर पंडाल बनाया गया। जब डॉक्टर बाबा साहब Ambedkar वहां पहुंचे तो उनका भव्य स्वागत किया गया। उन्होंने अपने अध्यक्षीय भाषण में भेदभावपूर्ण नीति द्वारा अवर्ण हिंदू और महारों की सेना में भर्ती का प्रतिबंध के कारण सरकार की कड़ी आलोचना की। उन्होंने अछूतों को समझाया, ऐसा काम करो जिससे तुम्हारे बाल बच्चे तुमसे अधिक अच्छी स्थिति में रहें। यदि आप ऐसा करने में असमर्थ रहोगे तो आदमी के माता पिता और पशु के नर मादा होने में कोई अंतर नहीं रहेगा। स्वतंत्रता किसी को उपहार में नहीं मिलती, उसके लिए संघर्ष किया जाता है। आत्म उत्थान अन्य लोगों के आशीर्वाद से नहीं होता, बल्कि अपने ही प्रयत्न, संघर्ष, परिश्रम से होता है। इस प्रकार डॉक्टर Ambedkar ने सदियों से सोए हुए अछूतों को उनके अधिकार के प्रति सचेत किया। 19 मार्च की रात को विषय नियामक समिति की बैठक हुई, जिसमें यह निर्णय लिया गया कि 20 मार्च की सुबह तालाब से पानी पीने के अधिकार को व्यवहारिक रूप दिया जाए। यह बड़ी विचित्र बात थी कि कोई अछूत ईसाई मुसलमान हो जाए तो वह चवदार तालाब से पानी पी सकता था, पर वह अछूत के रूप में उस पानी को छू तक नहीं सकता था। खैर, दूसरे दिन तालाब से पानी पीने का प्रस्ताव पास हुआ। डॉक्टर बाबा साहेब Ambedkar ने कहा, हम अपने अधिकार का उपयोग करने अवश्य जाएंगे, पर तुम सब स्त्री पुरुषों को बिल्कुल शांत रहना होगा। सुबह होते ही बाबा साहेब के नेतृत्व में कोई लगभग 5000 नर नारियों का एक जुलूस 4-4 की कतार में बड़े नियंत्रित ढंग से तालाब की ओर चल पड़ा। वह प्रथम बार इतने बड़े सत्याग्रह का नेतृत्व कर रहे थे। शांतिपूर्ण ढंग से वह जुलूस तालाब के किनारे तक पहुंच गया। डॉक्टर बाबा साहेब Ambedkar का प्रिय कुत्ता भी उनके साथ था। सर्वप्रथम उसी कुत्ते ने तालाब से पानी पिया और फिर उसके स्वामी ने तालाब के किनारे बैठकर दोनों हाथों से जलाचमन किया। तत्पश्चात वह जुलूस शांतिपूर्वक पंडाल की ओर लौट आया। इस घटना के ठीक 2 घंटे बाद कुछ गुंडे सवर्ण हिंदुओं ने यह अफवाह फैला दी कि अछूत लोग वीरेश्वर मंदिर के में प्रवेश की योजना बना रहे हैं। इस झूठी खबर से हिंदुओं में गुस्सा चढ़ गया और जोश में आकर वे संगठित हो गए और अपने हाथों में लाठियां लेकर पंडाल की ओर चल पड़े। उधर हजारों सवर्ण हिंदुओं ने महाड़ की मुख्य सड़कों पर लाठियां लेकर मोर्चे तैनात कर दिए। उन्होंने यह नारा बुलंद किया कि उनका धर्म ही नहीं बल्कि ईश्वर भी अपवित्र होने के कगार पे है। उधर अछूत स्त्री पुरुष उधर चले चले, कुछ अपने गांव जाने की तैयारी में थे, कुछ पंडाल में भोजन कर रहे थे, तो कुछ महाड़ के बाजार में घूम रहे थे। अधिकतर अछूत महाड़ से चले भी गए थे। फिर क्या हुआ? इन कट्टर हिंदुओं ने जहां कहीं भी अछूत स्त्री, बच्चे और आदमी मिले उन्हें पीटना प्रारंभ कर दिया। खाना खाते खाते अछूतों पर उन्होंने डंडे बरसाए और उनके भोजन को मिट्टी में मिला दिया। भगदड़ मच गई। स्त्रियों तथा बच्चों तक उन्होंने नहीं छोड़ा। बहुत से अछूतों ने मुसलमानों के घरों में शरण ली। इस प्रकार सवर्ण हिंदुओं ने एक विचित्र भयावह स्थिति पैदा कर दी थी। उस समय बाबा साहेब Ambedkar अपने साथियों सहित प्रवासी बंगले में थे।
और परस्पर विचार विमर्श कर रहे थे। उन्हें उपयुक्त घटना के विषय के बारे में कुछ पता नहीं था। पुलिस इंस्पेक्टर ने जो स्थिति को नियंत्रित करने में असफल रहा, डॉक्टर बाबा साहेब Ambedkar से मुलाकात की। बाबा साहेब पुलिस अधिकारी से उन्होंने कहा कि वे हिंदुओं को संभालें और वह अछूतों की देखभाल स्वयं करेंगे। शीघ्र ही वह अपने दो चार साथियों के साथ पंडाल की ओर दौड़े। कुछ हिंदू गुंडों ने उन पर आक्रमण भी कर दिया, लेकिन बाबा साहब ने उनको साहसपूर्वक कहा, हम लोगों का वीरेश्वर मंदिर में जाने की कोई योजना नहीं है। जब वह पंडाल की ओर गए तो उन्होंने देखा कि पंडाल धराशायी हो गया था, सारा भोजन छिन्न भिन्न कर दिया गया था, रसोई के बर्तन मिट्टी से सने हुए थे और कुछ अछूत स्त्री, बच्चे तथा पुरुष जो गोटे खाकर जमीन पर पड़े हुए थे, वे कराह रहे थे। बाबा साहब ने शीघ्र ही उनकी दवा का प्रबंध करवाया। इस घटना में PN Rajbhoj भी घायल हुए थे, जो 15 दिनों तक अस्पताल में रहे। फिर डॉक्टर बाबा साहेब बॉम्बे चले आए, जहां आकर उन्होंने महाड़ कांड की सूचना महाराष्ट्र के कोने कोने में फैला दी, ताकि अछूतों में जागृति की नई लहर दौड़ जाए और सवर्ण हिंदू भी अपने भाइयों की करतूत को जाने। महाराष्ट्र तथा भारत के प्रमुख समाचार पत्रों में डॉक्टर बाबा साहेब Ambedkar ने इस साहसिक सत्याग्रह की प्रशंसा की और सवर्ण हिंदुओं द्वारा निहत्थे अछूतों पर आक्रमण की निंदा की। इस दंगे में पुलिस ने केवल 9 हिंदुओं को गिरफ्तार किया, जिसमें से 4 व्यक्तियों को 4-4 महीने की कड़ी सजा हुई। छुआछूत के विरुद्ध यह एक ऐतिहासिक निर्णय था। निसंदेह सवर्ण हिंदुओं के इस हिंसात्मक कार्य से बाबा साहेब Ambedkar के हृदय को गहरी चोट पहुंची। फिर भी वह निरुत्साही नहीं हुए और साथ साथ अछूतों में उन्होंने जो जनजागृति का बिगुल बजाया वह सफल रहा। उनके नेतृत्व में सामाजिक क्रांति का अध्याय प्रारंभ हुआ। अछूतों ने सदियों से चली आ रही कुरीतियों तथा रूढ़ियों के विरुद्ध आवाज बुलंद की। अपनी कठिनाइयों को समाप्त करने के लिए वे स्वयं प्रोत्साहित हुए और अपने पैरों पर खड़े होने का सबक सीखा। उनमें आत्मसम्मान एवं आत्म उत्थान की भावनाएं जागृत होने लगी। अछूतोद्धार आंदोलन में महाड़ सत्याग्रह से एक नया मोड़ आया, जिसने अछूतों की मनःस्थिति को उत्तेजित किया। अछूतों ने यह विचार जड़ पकड़ गया कि संघर्ष के बिना कोई अधिकार प्राप्त नहीं होगा, अतएव उन्हें संगठित होकर ही संघर्ष करना पड़ेगा। अछूत नए मार्ग की ओर चल पड़े। उधर तालाब को शुद्ध करने का संस्कार किया गया। फलतः 108 गड़े जल भरकर तालाब के बाहर फेंके गए और पंचगव्य से भरे हुए कुछ घड़े ब्राह्मण पुरोहितों के मंत्रोच्चारण के साथ तालाब में उंडेले गए। फिर क्या था, वह तालाब शुद्ध हो गया और सवर्ण हिंदू पहले की भांति पानी का प्रयोग करने लगे। लेकिन डॉक्टर बाबा साहेब Ambedkar ने इस शुद्धिकरण को अछूतों का अपमान समझा। उन्होंने अपने पत्र बहिष्कृत भारत के माध्यम से इसका प्रचार किया। महाड़ के हिंदुओं के इस घृणित कार्य को वह धिक्कारना चाहते थे। उन्होंने पुनः सत्याग्रह की योजना बनाई, जिसके लिए उन्होंने बहिष्कृत हितकारिणी सभा के कार्यालय में सत्याग्रह करने वालों के नाम लिखना प्रारंभ करवा दिए। उधर महाड़ नगर पालिका ने सवर्ण हिंदुओं के दबाव में आकर सरकार का आदेश रद्द कर दिया, जिसके अंतर्गत हिंदुओं अछूतों को तालाब से पानी भरने का अधिकार था। हिंदुओं का प्रतिरोध तो एक चुनौती ही थी, पर महाड़ नगर पालिका ने एक और चुनौती प्रस्तुत कर दी। डॉक्टर Ambedkar ने दोनों चुनौतियों को स्वीकार किया, उनका सामना करने की तैयारी प्रारंभ कर दी। उन्होंने महाड़ सत्याग्रह समिति की स्थापना की और 25 और 26 दिसंबर 1926 के दिन पुनः सत्याग्रह के लिए निश्चित किए गए। सवर्ण हिंदुओं ने परिषद के पंडाल को बनाने के लिए स्थान नहीं दिया, किसी मुसलमान ने जगह दी और पंडाल बनाया गया। महाड़ के व्यापारियों ने परिषद को कोई भी वस्तु देने से इनकार कर दिया। सभी आवश्यक वस्तुओं को बाहर से मंगवाया गया। इस प्रकार पुनः सत्याग्रह का कार्यक्रम पूर्ण किया गया। डॉक्टर बाबा साहेब Ambedkar 24 दिसंबर 1927 को अपने 200 साथियों तथा प्रतिनिधियों सहित बॉम्बे से महाड़ रवाना हो गए और दूसरे दिन दोपहर वहां पहुंच गए। वे दास गांव उतरे, जहां से महाड़ 5 मील दूर था। दास गांव में लगभग 3000 दलितों ने डॉक्टर बाबा साहेब Ambedkar तथा उनके सहयोगियों का गर्मजोशी से स्वागत किया। उन्हें एक जुलूस के रूप में दास गांव से महाड़ ले जाया गया। वहां पुलिस अधीक्षक ने डॉक्टर बाबा साहेब से निवेदन किया कि वह पहले जिलाधीश से मिल लें। वह उनसे मिले। जिलाधीश ने कहा, सवर्ण हिंदुओं ने चवदार तालाब को व्यक्तिगत संपत्ति होने का दावा किया है, अतः जब तक इस बात का कानूनी फैसला नहीं हो जाता तब तक आप सत्याग्रह ना करें। लेकिन डॉक्टर बाबा साहेब Ambedkar स्वयं एक बड़े बैरिस्टर थे। उन्होंने कहा कि जिस स्थान का प्रयोग मुस्लिम, पारसी तथा हिंदू करते हो, वह व्यक्तिगत स्थान कैसे हो सकता है? हम सत्याग्रह अवश्य करेंगे। डॉक्टर बाबा साहेब ने जिलाधीश को उनकी इच्छानुसार परिषद द्वारा आयोजित सभा में बोलने की अनुमति दे दी। उस सभा में लगभग 15,000 स्त्री पुरुष महाड़ सत्याग्रह के लिए एकत्र हुए थे।
ऐसा करो कि आपका कार्य औचित्यपूर्ण है। हम ऐसे सत्याग्रही चाहते हैं जो अपने को मिटाकर भी छुआछूत मिटाने के लिए तैयार हों। जिलाधीश को सुनने के बाद यदि आप अपने निर्णय पर अडिग रहते हैं तो सत्याग्रह करने में कोई संकोच नहीं होना चाहिए। इन शब्दों के साथ महाड़ सत्याग्रह का अंत हुआ। लेकिन डॉक्टर बाबा साहेब Ambedkar ने यह देखकर कि सत्याग्रह भविष्य में संभव नहीं होगा, अदालत ने चावदार तालाब से अछूतों द्वारा पानी पीने के अधिकार के लिए दावा पेश कर दिया। यह मुकदमा कई वर्ष तक चलता रहा और डॉक्टर बाबा साहेब Ambedkar स्वयं उसकी पैरवी करते रहे। बॉम्बे हाईकोर्ट ने 17 मार्च 1936 को अछूतों के पक्ष में फैसला दिया। इस प्रकार 10 वर्ष के अदालती संघर्ष के पश्चात अनेक प्रकार के कष्ट और कठिनाइयों को सहते हुए डॉक्टर बाबा साहेब को सफलता मिली। न केवल डॉक्टर बाबा साहब के यह जीत थी, बल्कि समूचे अछूत समुदाय के सम्मान की यह ऐतिहासिक विजय थी। एक अर्थ में मानव गौरव की यह प्रतिस्थापना थी। साधुवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Buddham saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham शरणं गच्छामि।
Sangham शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।